फाइनली सीबीएसई के द्वारा प्राइवेट कैंडिडेट का फॉर्म ओपन कर दिया गया है। तो जो भी बच्चे कंपार्टमेंट का एग्जाम देना चाहते हैं या इंप्रूवमेंट के लिए एग्जाम देना चाहते हैं या जो बच्चे लास्ट ईयर फेल रहे हैं, एग्जाम नहीं दिया था उन्होंने, वो फॉर्म को भर लें अच्छे से। और लास्ट वीडियो मैंने बताया था आपको कि 12 तारीख को जो है वो सीबीएसई का फॉर्म आने वाला था प्राइवेट कैंडिडेट का, और बताए गए डेट पे ही सीबीएसई ने फॉर्म जो है वो जारी कर दिया है। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो हो सकता है फॉर्म भरने में आप कुछ मिस्टेक कर जाए। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप किस तरह से आपको ध्यान से पूरा फॉर्म फिल करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करें कंपार्टमेंट का। पहला जो ऑप्शन आप यहाँ देख पा रहे हो, पहला जो टैब है, ये है आपका इंस्ट्रक्शन के लिए। आप इंस्ट्रक्शन डाउनलोड कर लीजिए, एक बार आप पढ़ लीजिए इसको अगर आपको देखना है तो, ठीक है। इसके अलावा जो बच्चे कंपार्टमेंट रहे हैं, यानी जिन बच्चों ने अभी एग्जाम दिया था कंपार्टमेंट का, फिर भी उनका क्लियर नहीं हो पाया था पेपर, तो वो फिर से कंपार्टमेंट का फॉर्म भरेंगे। तो इसके लिए आपको इस टैब पे जाना है, यहाँ कंपार्टमेंट पे क्लिक कीजिएगा, चाहे वो 10th के हो या 12th के हो। यहाँ जो भी आपका लास्ट जो एग्जाम आपने दिया था कंपार्टमेंट का, वो जो रोल नंबर होगा वो रोल नंबर आपको यहाँ इंटर करना है। Then जो स्कूल था आपका, जो स्कूल का नंबर होगा 5 डिजिट का, वो नंबर आप यहाँ इंटर कर दीजिएगा। इसके बाद जो भी सेंटर आपको मिला था एग्जाम देने के लिए, उस सेंटर का नंबर यहाँ डाल दीजिएगा। और यहाँ पास आपको ईयर सेलेक्ट कर लेना है, वो बाय डिफ़ॉल्ट 2023 ही आएगा क्योंकि अभी ही आपने एग्जाम दिया होगा 2023 में। ये डिटेल डालने के बाद आपको प्रोसीड करना है। Then मैं आपको बताता हूँ कि क्या डिटेल आपको दिखता है, वहाँ पास आपको क्या करना है। तो चलिए इंटर करते हैं बच्चे का जो रोल नंबर है और जो सेंटर नंबर था और स्कूल नंबर जो था। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, जैसे ही मैंने रोल नंबर बच्चे का इंटर किया, सेंटर नंबर और जो स्कूल नंबर है इंटर किया, उसके बाद ये पूरा डिटेल बच्चे का आ गया। यहाँ पास पूरा दिया हुआ है कि लास्ट बार बच्चे ने जो एग्जाम दिया था कंपार्टमेंट का, उसका सब्जेक्ट क्या था, सब्जेक्ट कोड क्या था, ठीक है। ये यहाँ पास कोई आप चेंजेस नहीं कर सकते हैं। यहाँ पास मेनली आपको जो फिल करना है वो है आपका जो एड्रेस होता है वो फिल करना होता है, जैसे house, flat number, locality, landmark, pin number, state और डिस्ट्रिक्ट। उसके बाद मोबाइल नंबर इंटर करना है और उसके बाद ईमेल आईडी बच्चे को अपना इंटर करना है। उसके बाद जो सबसे ज़रूरी होता है वो ये सेक्शन होता है, जहां पास आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होता है और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होता है। तो ये बहुत ध्यान से भरिएगा क्योंकि ये आपके सेंटर के लिए होता है। जो भी डिटेल आप यहाँ फिल करेंगे ना, इसी के बेस पे आपको उस एरिया में सेंटर अलॉट होगा। ऐसा नहीं कि आप पता चला कि आप दूसरे स्टेट में रहते हैं और किसी और स्टेट का आपने एड्रेस यहाँ डाल दिया, कोई और स्टेट का डिस्ट्रिक्ट आपने सेलेक्ट कर दिया, then centre आपका उसी एरिया में पड़ेगा। इसलिए इसको ध्यान से भरिएगा, जिस एरिया में आप एग्जाम देना चाहते हैं उसी एरिया का डिटेल आप फिल कीजिएगा यहाँ पास। उसके बाद इसको सबमिट कर दीजिएगा। इसके बाद हम बात करते हैं इंप्रूवमेंट का। इंप्रूवमेंट में जो भी बच्चे इंप्रूवमेंट देना चाहते हैं वो अपना इंप्रूवमेंट पे क्लिक करके जो भी डिटेल है उनका रोल नंबर, स्कूल का नंबर जो होता है 5 डिजिट उनका स्कूल का एक नंबर होता है, और ईयर अपना सेलेक्ट करना है। और जो सेंटर नंबर होगा उनके एडमिट कार्ड में ऑलरेडी दिया होगा सारा चीज़, चाहे वो स्कूल का नंबर हो या रोल नंबर हो या सेंटर नंबर हो, वो फिल कर लेंगे और क्लास सेलेक्ट कर लेंगे, then proceed कर देंगे। जनरली सब में क्या होता है कि यहाँ पास इंप्रूवमेंट में आपको केवल सब्जेक्ट देखना है किसमें आप इंप्रूवमेंट चाहते हैं। इसके अलावा फेलियर वाले बच्चे, यानी लास्ट ईयर जिन बच्चों ने एग्जाम नहीं दिया था किसी भी रीजन से, हो सकता है कोई मेडिकल इशू हो, ठीक है, या जो बच्चे फेल रहे थे, एग्जाम दिया था बट पास नहीं हो पाए थे, then उनके लिए टैब है फेलियर वाला, यहाँ पास आपको क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पास अपना एडमिट कार्ड में जो भी रोल नंबर था, क्योंकि अगर आप अपीयर हुए थे क्लास 10th या 12th में तो then आपका एडमिट कार्ड भी आया होगा। अगर आपने नहीं लिया है स्कूल से तो आप स्कूल से आप एडमिट कार्ड अपना ले सकते हैं, भले आपने एग्जाम ना दिया हो लेकिन आपका एडमिट कार्ड आ गया होगा और LOC में वो फिल हुआ है तो ठीक है। तो आप यहाँ एडमिट कार्ड का जो है रोल नंबर देख लीजिए, रोल नंबर डाल लीजिए। रोल नंबर के बाद आपका सेंटर नंबर भी होगा और स्कूल नंबर भी होगा, वो पूरा यहाँ पर इंटर कर लीजिए। चलिए इसको इंटर करते हैं और देखते हैं किस तरह का डिटेल यहाँ देखने को मिलता है। ये पूरा डिटेल फिल करने के बाद आप देख पा रहे होंगे application form failure candidate examination 2024, ठीक है। ये उन बच्चों का है जो लास्ट ईयर एग्जाम नहीं दे पाए थे किसी भी रीजन से, या फेल रह गए थे बच्चे, यानी पास नहीं हो पाए थे। इसके बाद आप यहाँ देख पा रहे होंगे यहाँ पर सब्जेक्ट चेंज करने के लिए कुछ ऑप्शन नहीं है, बस एक लास्ट सब्जेक्ट जो होता है, जो एडिशनल सब्जेक्ट होता है, उसे चेंज करने का यहाँ पर CBSE एक मौका दे रही है। अगर इसे आप हटाना चाहते हैं तो इसे अनटिक कर दें और इसको हटा दें, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पास इसको आप हटा सकते हैं। बाकी जो सब्जेक्ट होते हैं, जो मेन सब्जेक्ट है, जैसे इंग्लिश हो गया, संस्कृत हो गया, मैथ, बेसिक साइंस हो गया, सोशल साइंस हो गया, इसे आप रिमूव नहीं कर सकते, ये सब्जेक्ट आपको एग्जाम देना ही पड़ेगा। केवल आप जो एडिशनल सब्जेक्ट होता है उसमें ऑप्शन होता है, उसे अनटिक कर देंगे तो वो हट जाएगा, फिर उसका एग्जाम आपको नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पास आपको वही एड्रेस, जैसा कि अभी हमने बताया था आपको कंपार्टमेंट वाला, सेम उसी तरह से फॉर्म है ये फेलियर का भी, उसमें आपका एक सब्जेक्ट होता है, इसमें आपके सारे सब्जेक्ट होते हैं, चाहे वो 10th का हो या 12th का हो। यहाँ पास आपको अपना जो एड्रेस होता है वो अच्छे से डाल देना है, पिन नंबर, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अच्छे से फिल कर लीजिए। फिर से मैं यहाँ बता रहा हूँ, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो सेंटर के लिए डिटेल है। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे चूज स्टेट और डिस्ट्रिक्ट, जो स्टेट और डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है वो आप पहले से डिसाइड कर लीजिए कि किस एरिया में आपको एग्जाम देना है, ठीक है। जो एरिया आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे उसी एरिया के लिए आपको सेंटर दिया जाएगा। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, इसको अच्छे से फिल कीजिएगा। जहाँ पास भी आप हों, जो आपका एड्रेस हो उसके अकॉर्डिंग आप भरिएगा, क्योंकि वही एरिया आपको एग्जाम के लिए भी दिया जाएगा। ये सारा डिटेल फिल करने के बाद, यानी जो भी फॉर्म है, चाहे वो कंपार्टमेंट का हो, चाहे इंप्रूवमेंट का हो, चाहे फेलियर का हो या एडिशनल सब्जेक्ट का हो, ये सारी जो चीज़ें हैं वो फिल करने के बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है इमेज को अपलोड करना। तो यहाँ पास ऑप्शन दिया हुआ है अपलोड इमेजेस, इस पर आपको क्लिक करना है। Then जैसे ही आप फॉर्म सबमिट करेंगे आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, उस एप्लीकेशन नंबर को आप संभाल के रखिएगा। Then यहाँ वो एप्लीकेशन नंबर डालना है और आपके एडमिट कार्ड पे जो नंबर था वो रोल नंबर यहाँ इंटर करना है। Then आपको प्रोसीड कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे ना तो यहाँ पास आपको फोटो अपलोड करने के लिए आएगा। करीब 50 KB का जो साइज है वो फोटो का रहेगा, जहाँ पास आपको फोटो भी और अपना सिग्नेचर भी दोनों चीज़ें अपलोड करना होगा। जब आप फोटो अपलोड कर लेंगे then आपका नेक्स्ट स्टेप जो आता है वो फी पेमेंट का आता है। फी पेमेंट के लिए भी आपको वही एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर जो इमेज के लिए था यानी फोटो के लिए था वही चीज़ आपको यहाँ भी फिल करना है। मैंने बताया था जो पेमेंट है वो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से आप कर सकते हैं और नेट बैंकिंग भी दिया हुआ है, आप यहाँ पास पढ़ सकते हैं कि जो भी पेमेंट है आप कर सकते हैं, चाहे वो डेबिट कार्ड हो, क्रेडिट कार्ड हो या नेट बैंकिंग हो।
और इसके अलावा जो बैंक है, बैंक की डिटेल नीचे दी गई है। अगर जो भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करते हैं उसमें अगर कोई प्रॉब्लम जाती है, पेमेंट फेल होता है, उसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो इन नंबर पे कॉल कर लीजिए अगर बात होती है तो, या ईमेल आईडी दिया हुआ है उस पर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। बाकी बहुत रेयर होता है कि पेमेंट आपका फेल हो, जनरली जो भी आप डिटेल अगर सही से आप फिल करते हैं तो पेमेंट आपका हो जाता है अच्छे से। पेमेंट जब आपका फाइनल हो जाएगा उसके बाद चेक फी स्टेटस, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि जो भी आपने पेमेंट किया है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। तो यहाँ पास आपका फ़ी का स्टेटस जो है वो दिखा देगा कि आपका जो फ़ी है वो पेड है या नहीं है। उसके बाद लास्ट में आता है आपका कंफर्मेशन पेज। जब सारा चीज़ हो जाए तो लास्ट में आप एक कंफर्मेशन पेज आप अपना डाउनलोड करके रख सकते हैं कि आपने जो है फॉर्म जो है वो सही सही फिल किया था और आपने पेमेंट भी सक्सेसफुली किया था। तो ये कंफर्मेशन पेज लास्ट में डाउनलोड करके रख लीजिएगा, इसे कहीं भेजने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये आपके रेफरेंस के लिए है, आपको अपने पास रखना है। इन फ्यूचर में अगर एडमिट कार्ड नहीं आता है इस केस में फिर आपके पास एक प्रूफ रहेगा कि हाँ हमने फॉर्म जो है वो फिल किया था। I hope video आपको पूरा समझ में आया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको ईजिली मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।